Hello my YouTube family, welcome to my channel Navita creation. तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। हम सब भी यहाँ पर बिल्कुल अच्छे हैं। सो, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि मैं अपने एक स्पेशल चाइल्ड के साथ किस तरह से अपने घर का काम संभालती हूँ या क्या करती हूँ। सो, देखिए एक्चुअली होता क्या है, जब बच्चा एक स्पेशल चाइल्ड होता है, मेंटली चैलेंज चाइल्ड होता है, तो जो मेरा बेटा है वो एक प्रीमेच्योर डिलीवरी हुई थी उसकी, तो उसका जो माइंड है वो सही से डेवलप नहीं हो पाया है। सो चलिए कोई नहीं, आप क्या कर सकते हैं। तो उसकी एज की अगर मैं बात करूं तो ये इस टाइम सिक्सटीन ईयर का हो चुका है, सत्रहवें साल में ये चल रहा है, सोलह साल इसके कंप्लीट हो गए हैं। सो एक्चुअली होता क्या है कि आ, काम तो इजीली कोई भी मैनेज कर लेता है, एक्चुअली मेंटली प्रेशर <laughs> ज़्यादा होता है, फिज़िकली इतनी कोई वो नहीं होती है। थोड़ा भाई काम तो बढ़ता ही है क्योंकि बच्चा है खुद आ, हमारे ऊपर डिपेंड है, वो खुद से अपने काम रोज़मर्रा के जो काम है वो भी नहीं कर पाता है, लाइक लैट्रिन पेशाब, नहाना धोना खाना, वो सब कुछ वो नहीं हो पाता है। सो चलिए ये सब चीज़ें तो इजीली फेस हो जाती हैं, लेकिन आ, जो मेंटल प्रेशर होता है वो फेस करना थोड़ा टफ रहता है। लेकिन टाइम के साथ साथ धीरे धीरे सब चीज़ें you know मतलब एडजस्ट कर लेता है इंसान खुद को, पेरेंट्स भी एडजस्ट कर लेते हैं क्योंकि इसके अलावा कोई और ऑप्शन होता नहीं है। सो एडजस्ट ही करना पड़ता है। सो टफ होता है लेकिन लाइफ है तो सब करना है, जो है जैसा है उसी के हिसाब से। और अपने बच्चे हर किसी को बहुत प्यारे होते हैं, चाहे वो कैसे भी हों। सो चलिए यहाँ पर आ, मेरे दो बेटे हैं, एक मेरा छोटा बेटा है वो स्कूल चला गया है और उसके बाद मैंने झाड़ू पोछा नहाना धोना सब कर लिया है और उसके बाद मैं लग गई हूँ अपने छोटे मोटे काम पे। तो टाइम की मैं बात करूँ तो लगभग दस बजे का ये टाइम था, ब्रेकफास्ट मेरा हो गया था। तो मैंने यहाँ पे फटाफट से जो रज़ाइयाँ फैली हुई थी उनकी तह लगा के मैंने यहीं बेड पे ही रख दी हैं, क्योंकि मेरा बेटा मोस्टली टाइम स्पेंड करता है अंदर या सर्दी चल रही है, हम लोग भी बैठते रहते हैं तो रज़ाई खोल के ही बैठ जाते हैं। तो मैंने बस यहीं पे रख दी है कि एक दो घंटे के लिए जब तक मैं इसको नहलाऊँगी धुलाऊँगी, इसका काम करूँगी या अपने बाकी के काम निपटाऊँगी, तब तक जो बेड है वो सही से लगा रखा रहेगा। सो बस यहीं पे रख दी है। और उसके बाद हल्की फुल्की सी मैं डस्टिंग कर दे रही हूँ इस एरिया की, बेड की और ड्रेसिंग टेबल की। तो हल्की फुल्की ही करती हूँ क्योंकि वीकली वीकली डस्टिंग जो डीप क्लीनिंग होती है वो तो वीकली होती है कॉलिन वगैरह से। इस टाइम तो बस डस्टिंग ग्लव से हल्का फुल्का सा कर दिया है। और इधर देखिए मैंने छोले भिगा के रखे थे रात में तो आज मुझे छोले बनाने हैं। तो यहाँ पर मैं बीच में आ गई थी अपनी किचन में ताकि मैं छोले चढ़ा दूँ, क्योंकि इनको स्टीम होने में टाइम जाएगा, आधा से पौना घंटा जाएगा। सो मैं छोले ना हमेशा रात को भिगो देती हूँ और अगर भिगोना भूल जाती हूँ तो गर्म पानी में भिगा के रख देती हूँ तीन से चार घंटे के लिए, लेकिन सोडा मैं नहीं डालती हूँ। मुझे पता नहीं क्यों जो सोडा डाल के जब छोले उबालते हैं ना तो उनका जो स्वाद है वो अलग आता है, नहीं अच्छा लगता है। सो बस इसमें मैंने नमक डाला है और थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है और पानी डाल के मैंने रख दिया है स्टीम होने के लिए। तो एक विसिल आने के, एक विसिल तो हाई फ्लेम पे आने दूँगी, उसके बाद फ्लेम को लो कर दूँगी और लगभग 25 से 30 मिनट छोड़ दूँगी इसको और ये अच्छे से हो जाएंगे। और उसके बाद फटाफट से मैंने इधर पानी लगाया हुआ था तो बेटे को भी मैंने शावर दिला दिया है, नहला दिया है उसको। और सर्दी हो रही है ना तो मैं एक दिन छोड़ के इसको नहलाती हूँ, एक दिन नहीं नहलाती और एक दिन छोड़ के अल्टरनेट डे पे मैं इसको नहला देती हूँ। और यहाँ पे ना मैं इसको पैंट पहना रही थी, इसने पता नहीं अचानक से कैसे खींचा, उसका बटन टूट के हाथ में आ गया। तो ठंडी का मौसम है, मैंने सोचा अब दोबारा से क्या निकालूँ, तो इसको खड़े खड़े ही मैंने इसको यहाँ पे एक बटन लगा दे रही हूँ। तो मैं उसको पूछ रही हूँ, मैंने कहा क्यों तोड़ा क्यों तोड़ा, तो हाथ करके इधर उधर बोल रहा है कि वहाँ पे टूटा। <laughs> तो इस तरह से है इसका। सो चलिए कोई नहीं, बस यहाँ पे मैंने इसको कर दे रही हूँ फटाफट से रेडी। और काफ़ी ठंडी लग रही है, मैंने फटाफट से जल्दी जल्दी से लगा दिया। इसके बाद इसको अब स्वेटर भी पहना दूँगी और ये हो जाएगा। सो बस ऐसे ही चलता रहता है, कुछ टाइम इसके काम में निकलता है, कुछ अपने काम में निकलता है। धीरे धीरे बड़ा हो रहा है ये, मतलब ये है कि बोल नहीं पाता है, अपनी काम नहीं कर पाता है, लेकिन हाँ ऐसे परेशान नहीं करता है ये। बातें मानता है, बातें समझता है सारी, जो भी मैं बोलती हूँ उस चीज़ को फॉलो करता है और आ, समझ में इसको सब कुछ आता है। हम इसको बोलते हैं कि ये सामान उठा के रख दे, वो सामान लेके आ, तो हर चीज़ की इसको पहचान है, उस चीज़ को कमांड को फॉलो भी करता है। लेकिन क्योंकि देखिए इतना बड़ा हो गया है, सोलह सत्रह साल का हो गया है, वो अपने मन की जो बात होती है वो बता नहीं पाता, तो इस वजह से ना कभी-कभी गुस्सा भी दिखाता है, एंगर आता है इसको। सो चलिए कोई नहीं, तो फ्रेश हो गया है ये। और अब मैंने इसके फेस पे और हाथ पे हल्का सा अप्लाई कर दिया है मॉइस्चराइज़र, क्योंकि स्किन ना मतलब इतनी सर्दी हो रही है तो खिंची खिंची रहती है। वैसे ये इतना पानी पीता है ना, सुबह से शाम तक इतना पानी पीता है कि इसकी स्किन ड्राई नहीं है, लेकिन फिर भी एक साबुन जब हम लगा देते हैं तो खिंचाव सा आ जाता है ना, तो इसलिए मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर दिया है, हेयर ऑयलिंग कर दी है। बस इसके मैं बाल बना दूंगी और ये यहीं पर बैठ के अपना टीवी एंजॉय करेगा। इसकी एक अच्छी बात ये है ना, इसको तारक मेहता में बड़ा मज़ा आता है और ये उसी को देखता रहता है। बहुत अच्छा टाइम पास है इसके लिए तारक मेहता, उसको देखता रहता है और हंसता रहता है, तो परेशान नहीं करता है वैसे ये मुझे बिल्कुल भी। और बस यहाँ पे मैं इसके पैरों में सॉक्स भी डाल दूँगी, क्योंकि वैसे ये खुद से निकाल देगा, ये पहनता ही नहीं है ज़्यादा देर के लिए, हमेशा नंगे पैर रहता है। पर यह है कि अभी अभी नहलाया है तो बस इसलिए मैंने डाल दिया ताकि निमास बनी रहे, ठंड वंड ना लग जाए। ऊपर से मैं इसको डाल दूँगी ब्लैंकेट।
और ये बस यहाँ पे टीवी इंजॉय करेगा और मैं कर लूँगी अपना आगे का खाने का काम। सो, छोले मेरे उबल रहे हैं, उनको मैंने बंद कर दिया है, उनकी स्टीम निकल रही है और यहाँ पे मैं तड़के की प्लेट तैयार कर ले रही हूँ। टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक वगैरह सब मैं काट लूँगी। और टाइम अगर अभी लगभग मेरे ख्याल से साढ़े ग्यारह का ये टाइम था तो मैं थोड़ी देर के लिए बैठ गई थी यहीं पे इसके पास और रेवड़ियाँ लेके आ गई थी। मैंने कहा चलो अभी छोले मैं थोड़ी देर में छोकूँगी साढ़े बारह के लगभग तो कुछ टाइम बैठती हूँ। और बस हम दोनों अपना रेवड़ी खा रहे हैं मम्मा बेटा और टीवी इंजॉय कर रहे हैं। तो आजकल ना मैं भी कोई सीरियल मूवी <laughs> वगैरह नहीं देखती हूँ, मैं भी बस इसके साथ तारक मेहता ही देखती रहती हूँ। जिस चीज़ में बच्चा खुश उस चीज़ में हम खुश, तो बस यही चलता रहता है। छोटा बेटा आता है तो वो कभी-कभी जिद करता है, वो देखता है अपने एक दो सीरियल तो मान भी जाता है, ऐसा नहीं है कि <coughs> सॉरी कि मैं हम लोग चेंज करते हैं तो वो परेशान करेगा या ऐसा कुछ, समझ जाता है, मान जाता है। पर छोटे बेटे के पीछे मैं उसी को देखने देती हूँ। और ये ना अपने आप से खेलता रहता है, मन ऊब जाता है तो ऊपर चला जाता है, ऊपर खेल लेता है, बाहर चला जाता है। लेकिन जब बाहर जाता है तो ये है कि ध्यान रखना पड़ता है कि इधर उधर ना निकल जाए। छत पे चला जाता है तो कोई इतना ज़्यादा वो नहीं है। सो चलिए वो बैठ रहा है अंदर और मैं आ गई हूँ बाहर अपना लंच प्रिपेयर करने के लिए। साढ़े बारह का ये टाइम हो चला था। सो यहाँ पर मैंने सरसों का तेल आज मेरा ख़त्म हो गया है तो मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल ले लिया है और उसमें डाला है थोड़ा सा हींग, थोड़ा सा जीरा। उसके बाद ऐड कर दिया है इसमें लहसुन। लहसुन जब हमारा पिंक हो गया है तो उसमें डाल दी है मैंने प्याज। और आज मैंने ना आलू टमाटर प्याज मैं इस तरह से ही ले रही हूँ चॉप करके, आप चाहें तो पीस के भी ले लेते हैं, मैं भी ले लेती हूँ, पर आज मुझे थोड़ी टेक्सचर वाली ग्रेवी चाहिए, बिल्कुल स्मूथ वाली नहीं चाहिए। सो, इसलिए मैंने यहाँ पर कट करके ले लिए हैं। और इधर हमारा प्याज अच्छे से भुन रहा है, उधर मैंने दूसरी साइड में भगोने में पानी चढ़ा दिया है क्योंकि मैं बनाऊंगी चावल, और मैं खुले चावल बनाती हूँ मांड उतार के, चावल हल्का हो जाता है। सो देखिए प्याज भी हमारा अच्छे से भुन गया है। तो यहाँ पर ऐड कर दिए हैं अपने रेगुलर मसाले, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और मिर्च पाउडर, और साथ ही साथ ऐड कर दूँगी कटे हुए टमाटर। और अब इनको अच्छे से भून लेना है जब तक हमारे टमाटर अच्छे से मैश होके सॉफ्ट होके मशी हो जाएंगे और ऑयल सेप सेपरेट होने लगेगा मसाले से। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर दिया है जिससे कि टमाटर जल्दी से अपना मॉइस्चर रिलीज़ करें और वो सॉफ्ट हो जाएं। थोड़ा ही डाला है क्योंकि छोले उबालते टाइम पे उसमें हमने नमक डाल दिया था। और इधर हमारा पानी भी अच्छे से गर्म हो गया था चावलों वाला, तो जो भिगा के मैंने चावल रखे हुए थे उसको मैंने पानी में डाल दिया है और अब ये पक जाएंगे। मुश्किल से पाँच छः मिनट लगेगा इसको, ये भी हो जाएगा फटाफट। और उधर तड़का भी ना हमारा देखिए ऑलमोस्ट रेडी है, काफ़ी अच्छे से ये कुक हो गया है। इस पॉइंट पे अब मैं इसमें ऐड करूँगी सॉसेज। आज मैं सॉसी फ्लेवर वाले छोले बना रही हूँ, तो मैंने इसमें डाला है टमाटो सॉस ढाई से तीन चम्मच, थोड़ा सा गरम मसाला, चना मसाला मेरा ख़त्म हो गया था तो मैंने इसमें सांभर मसाला ऐड कर दिया है। सो चलिए सब चल पड़ता है।
साथ ही साथ मैं इसमें डालूँगी मैं दो से ढाई चम्मच सोया सॉस। इससे एक अच्छा कलर भी आ जाएगा ब्लैकिश सा, और एक अच्छा सा जो फ्लेवर है वो भी हमारे छोलों में आ जाएगा। साथ में मैंने थोड़ा सा विनेगर भी ऐड कर दिया है। तो मैं फ्लेवर वाले छोले बना रही हूँ, मुझे अच्छे लग जाते हैं इस तरह से, हमारे घर में सब खा लेते हैं। और जब तड़का हमारा हो गया है तैयार तो इसमें ऐड कर दिए हैं अपने उबले हुए छोले और इसको बस चमचे की हेल्प से थोड़ा सा मैश कर लूँगी ताकि रस्सा जो है ना थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए और सिमर होने के लिए छोड़ दूँगी पाँच से छः मिनट के लिए और हमारे यम यम वाले छोले बनकर हो जाएँगे तैयार। तो नीचे हमारे छोले पक रहे हैं, फिर मैं आ गई थी अपनी छत पे। यहाँ पर ना मैंने टब में धनिया लगा रखा है और थोड़ा सा धनिया मैं निकाल लूँगी, ताज़ा धनिया मैं निकाल के एक साथ नहीं रखती, बस एक टाइम की सब्ज़ी का निकाल लेती हूँ। और बहुत अच्छा से चला हुआ है यहाँ पर। फ्रेश फ्रेश धनिए की ना खुशबू भी एकदम ज़बरदस्त आती है, मज़ेदार। सो देखिए इधर हमारा काम हो गया है, छोले मेरे बन गए हैं, चावल बन रहे हैं, दो तीन मिनट जाएगा। मीनवाइल जो मेरा काउंटर टॉप है उसको मैं डिक्लेटर कर दूँगी, सारे जो सामान है उनको हटा दूँगी और एक कपड़े की हेल्प से इसको साफ़ कर दूँगी साथ के साथ। तो जो अगर हल्की फुल्की साफ़ सफाई साथ के साथ करते रहते हैं ना तो बाद के लिए बहुत ज़्यादा पसारा नहीं फैलता है, बाद के लिए बहुत ज़्यादा काम नहीं फैलता है। और जो छींटे वीटे आते हैं तड़के के वो भी हाथ के हाथ साफ़ हो जाते हैं, तो वो सूखते नहीं हैं तो टफ भी नहीं होते फिर क्लीन करने के लिए। सो ये हो गया है। सो देखिए चावल भी हमारा बनके तैयार हो गया है। मांड इसका मैंने निकाल दिया, एकदम खिला खिला सा चावल बना है। बस ढक के दो तीन मिनट के लिए छोड़ दूँगी और ये अच्छे से हो जाएगा। उधर छोले भी हमारे तैयार हैं। गैस कर दूँगी मैं बंद और जो मैं धनिया लेकर आई हूँ उसको मैं कट करके इसमें डाल दूँगी और हम हमारा लंच हो गया है तैयार। यम यम यम। आयुष आयुष। चलो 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 चलो। सो फ्रेंड्स हमारा यमी वाला लंच तैयार है। अब हम करेंगे खाना एंजॉय। छोटा बेटा मेरा तीन बजे तक आता है तो उसको मैं बाद में गर्म करके दे देती हूँ। हम दोनों अब साथ में खा लेते हैं क्योंकि एक बज गया है, भूख लगा है। सो बस अब हम नीचे बैठ के अपना खाना एंजॉय करेंगे अपने बच्चे के साथ। वो नीचे था, मैं उसको बोल रही हूँ, मैंने कहा चटाई के ऊपर आ जा, तो मैं उसको बस मिक्स करके दे देती हूँ और वो खा लेता है ठंडे करके। इस तरह से ही हो जाता है। सब्जी रोटी जब खिलाती हूँ तो मैं दे देती हूँ लगा के। सब्जी रोटी में वो क्या करता है कि पहले रोटी का बाइट ले लेता है और फिर चम्मच से ना सब्जी ले लेता है, तो इस तरह से वो कर लेता है। और मैं भी मतलब उसी को दे देती हूँ खाने के लिए, हालांकि मैं भी खिला सकती हूँ, लेकिन फिर क्योंकि आदत तो डालनी है ना उसको, जैसे भी वो खाए, चाहे मिक्स करके दो या जैसे भी, क्योंकि खाने की आदत तो एटलीस्ट उसको डालनी है। कोशिश करती हूँ कि जितना वो उससे मैं कुछ करा सकूँ। तो चलिए यही सब है और अब हम करते हैं अपना खाना एंजॉय। वीडियो को मैं करती हूँ यहीं पे समाप्त, और अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। Thank you so much and bye bye for now. Please keep watching, keep sharing. Thank you. Bye bye. Love you all.